नमस्कार दोस्तों फेक्टरी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ विशाल बजाज आज हम आम जंता के बीच पहुँचके उनके विचार जान रहे हैं कि बाबा राम रहीम जी ने देश के लिए समाज के लिए क्या कुछ किया है डिरेक्ट जान से हैं लोगों से उन यह फ़िटान कर रहे हैं इसका एक दूसरा जवाब ये है कि आप यह पूछ सकते हैं कि उन्होंने देश के लिए क्या नहीं करा जैसे आप आप यह पूछह करा है कि हमारी सोच से तो पर है हम सोच नहीं सकते हिसके अनों कालरे को बताने के लिए हो सकता है हमें special आपसे meeting ओ आप जैसे देख रहे हो खूण्दान जिसकी देश को सबसे ज़रूरत होती है निसे पूरा नहीं कर पाता है। और आप ये देखे जैसे कन्या विभा है, भून हत्या है, उसके बारे में जितनी मतलब हमारे पिताजी रोक थाम कराते हैं, इतनी आज तक किसी ने नहीं कराई और यंग जनरेशन आप देखते हैं, लोग बाग नसे में कितने चुड़े हुए हैं, आज आप देखें डेरे के जितने लोग आप ज़र भी नजर गुमाएंगे, यहाँ कोई नसे वाला आदमी नहीं है, और हम लोग यही लोग अपने जैसे लोगों को प्रिणना देते हैं प्रिकिसान के जरोध, तो आपकिसी सी भी आप आदमी से पूछेंगे ना, जो केवल हमारी राजनीतों को नहीं है, बाकि राजनीती के अलावा हमारे देश के हरादमी को उनके जरोध है। भी गर्मी के सरदी के उसको भी कपले प्रोवाइड कराने चाहिए उसकी सिच्छा करानी चाहिए यह नहीं कि हमारे इंटरनेस्टल में तो दूसरे का बच्चा किसी सरकारी स्कुल में भी ना जा पाए बस हमारी यही गुजारिस है